दो मुहनमते नमस्कार मित्रों मैं अविरल त्रिविदी और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल नहीं थे मित्रों जैसा कि आपको मालूम है कि आज कल एक बिसेश स्रंखला हम चला रहे हैं उसी बिसेश स्रंखला में आज बात करते हैं काली मिर्च के गुणों की रसुई घर में पाये जाने वाले मसालों में काली मिर्च एक प्रमुक मसाला है काली मिर्च के पौधे का मूल इस्थान दच्छन भारत ही माना जाता है भारस से बाहर इंडोनेसिया, बोनियो, इंडोचीन, मले, लंका और स्याम आज़ देसों में इसकी खेती की जाती है काली मिर्च सुगंधित, उत्तेजक और इस्फूर्त दायक मसाला है यह आउसदी गुणों से युक्त है काली मिर्च में पेपराइन नामक रसायन होता है, जिसकी वज़े से इसका स्वात तीखा होता है काली मिर्च में पाचन रस को उत्तेजित करने वाले इंजाइम को उत्तेजित करने की सक्त होती है जिसके कारण तीवर पाचन होता है काली मिर्च में इंटी बैक्टेरियल गुन होते हैं अगर काली मिर्च का पाउडर सहद में मिला कर सेवन किया जाए तो खांसी और जुखाम से रहत मिलती है काली मिर्च में मौझूद लार्विसाइडल प्रभाव मच्छरों से होने वाले संक्रमन को रोकने में मदद करता है काली मिर्च में मौझूद फिपेरिन कई तरह के कैंसर से बचाने में मदद करता है काली मिर्च में anti-inflammatory गुण होते हैं जो मसूनों की सूजन से राहत दिलाते हैं काली मिर्च के पाउडर में थोड़ा सा नमक वा पानी मिलाकर मसूनों पर हल्की मसाज करनी चाहिए अगर दातों में दर्द हो तो लॉंग के तेल में काली मिर्च पाउडर मिलाकर दातों पर मालिस करनी चाहिए काली मिर्च में phyto nutrients होते हैं जो वचन कम करने में साहिक होते हैं काली मिर्च में कार्मिनेटिव गुण होते हैं जो गैस की समस्या से राहत दिलाते हैं या पेट फूलने और पेट दर्ज में भी राहत देती है गैस की समस्या से निपटने के लिए हमें काली मिर्च को अपने रोज के खाने में इस्तेमाल करना चाहिए आधा चमच काली मिर्च और गुर को मिला कर खाने से भूंक लगना शुरू हो जाता है सेरोटोनिन एक ऐसा रसायन है जो दिमाग को सांत करता है और तनाव कम करता है काली मेच में पिपेरिन होता है जो सेरो टोनिन को बनने में मदद करता है और उसे उत्तेजित करता है काली मेच में इंटी आक्सिडेंट गुण होते हैं जो ब्लेट सुगर के इस्तर को संतुलित करने में मदद करते हैं काली मिर्च हाइपर गलेसेमिया को भी नियंतित करती है जिससे मदमुहे के उप्चार में साहिता मिलती है जोडों का दर्द हो या अर्थराइटिस काली मिर्च के नीमित इस्तेमाल से लाब होता है काली मिर्च में इंटी आक्सिडेंट तत्थ होते हैं जो सरीर के इम्मिनिटी सिस्टम को मजबूत करते हैं तुचा के स्वास्थी के लिए काली मिर्च पाउडर में हल्दी मिलाकर पेस्ट बना लें और उसका नीमित प्रयोग करें तुचा पर विल्टिको के कारण अगर धब्बे आ गए हों तो काली मिर्च का तेल लगाने से लाव हो जाता है अगर सर के बाल तूट रहे हों तो काली मिर्च पाउडर में सहद मिलाकर बालों की जड़ में लगाएं कुछ ही समय में राहत मिलेगी मित्रों काली मिर्च को हमें अपने रोज के खाने में नीमित रूप से इस्तेमाल करना चाहिए लेकिन अगर कोई चिकिस की प्रयोग करना है तो हमें योग चिकिस की सला अवस्य लेनी चाहिए मुत्रों हमारे वीडियो जो आपको कैसे लग रहे हैं अगर अच्छे लग रहे हैं तो को पहला लाइक करिए सेर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आवसे करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार